हलो गाइज, हाई अवर्यूवान, कैसे हो आप साब, I hope कि सब स्वस्थ होंगे और मस्थ होंगे, तो चलिए दोस्तों, आप सब का मेरे फर्स्ट ब्लोग में स्वागत है, वह ऐसे देखा जाए तो दोस्तों, यह मेरा फर्स्ट वीडियो नहीं है, इसे पहले भी मैंने मेरा वीडियो आप तक नहीं पहुंच रहा है, तो चलिए दोस्तों, मेरा घर दिखाता हूँ आपको, यह देखिए, यह जो आम का पेड़ दिख रहा है, यह दो मंजला वाला, यह घर मेरा लगभग सात या आठ साल हो गया बना कि इसको, तो दोस्तों, तो चलिए अंदर, पूरा अंदर शे भी आपको दिखा देता हूँ मैं, तो चलिए, अभी हम, अभी हम गेट खोल के, अंदर जाते हैं दोस्तों, चलिए, स्वागता है मेरे घर में आपका, यह मेरा छोटा सा गाड़ी है, और यह मेरा छोटा सा मोटरसाइकल, दोनों का नंबर सेम हैं दोस्त डबल फॉर डबल टू, तो चलिए, अभी यहाँ पे उपर चलते हैं, जहाँ पे मैं रहता हूँ, यह नीचे मेरा पूरा परकिंग और मेरा ओपीस है नीचे, मेरा स्टूडियो है, तो चलिए, उपर चलते हैं, हम अभी उपर पहुंचने वाले, बस पहुंच गए, तो चलिए, यह मेरा हॉल है, लाइट चलाता हूँ दोस्तो, अभी फिलाल में, यह मेरा टीवी है दोस्तो, और लाइट जलाएंगे भी, बस लाइट जलने लगाए दोस्तो, यह मेरा हॉल का इंटेरेर है, अब दोस्तो, यह दक उपर में, मैंने, शिलिंग में, फर्सिलिंग किया हुआ है, तो, चलिए दोस्तो, मैं आपको मेरा बालकोनी भी दिखाता हूँ, मैंने यह हॉल के सामने बालकोनी बनाया हुआ है, यहाँ पर आई है, यह दिखे चोटा सा बालकोनी बनाया मैंने, बस यही कुछ छोटा सा घर बनाया दोस्तों मैंने तो चलिए दोस्तों अभी मैं आपको मेरा बेडरूम दिखाता हूँ यहाँ पे टीवी है साइद सोपा आपको दिखाया के नहीं मालूम नहीं तो दोस्तों यह मेरा बेडरूम है दोस्तों यह मेरी बेटी है और यह बेडरूम में मैंने एक एसी भी लगवाया है तो चलिए किच्छन में चलते हैं यह मेरा भगवान का मंदिर है यह भगवान का घर है यहाँ पे और यह किच्छन का पूरा अबना किच्छन रूम है एक अपाट है बरतन ड़कने वेला तो ये फ्रीज है दोस्तो आप सबको मेरा ये घर काईशा लगा जरूर कमेंट्स करके बताना दोस्तो ये मेरा आउट साइड का पीचे वाला थीचे वे साइड का बालकनी है दोस्तो ये और ये मेरे अमरुप के पेड़े दोस्तो तो अभी चलिए मैं आपको अपना ओपिस दिखाता हूं जो मेरा स्टूडियो है चोटा सा स्टूडियो है तो चले चलते स्टूडियो में हम फिर वापस आगए नीचे पार्किंग में यह हमारा छोटा सा ओपिस या तो आप स्टूडियो कहिए यह हमने छोटा सा आपने ले ओपिस या स्टूडियो जो भी आप समझो बनाया है यह हमारा ट्राइपोड आए और यहां पे मेरा चेर और दोस्तों यहां पे मैंने अपना प्रिंटर रखा हुआ है और यह मेरा जैसे के हेंगिंग लाइट लगाया है ये देखो मैंने अपने च्वाइस के हिसाब से मैंने सिलिंग में सिलिंग का काम किया है दोस्तों और लाइटिंग बगार लगाया है थोड़ा यह थोड़ा साब को दिखाता हूं दोस्तों देख लेना यह मैंने कुछ इस तरह से अपना छोटा सा स्टूडियो बनाया है दोस्तों यह मेरा कपाड है जो भी मेरा समान रखने के लिए यहां पर दो चेर लगाये हुए दोस्तों जो कोई आएगा तो वो कोई बैट निकले चलिए दोस्तों I hope मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया होगा मेरा यह फास्ट ब्लोग आपको पसंद आया होगा तो दोस्तों अगर मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो सबसे पहले मेरा यूटूब चैनल सब्सक्राइब करो लाइक करो शेर करो और कमेंट्स भी करो और दोस्तो बेल आइकोन प्रेस करो ताकि मेरा हार एक आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो चलिए गाइस मिलते नेक्स्ट यूडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन बंदिमात्रम